तीन और पॉजिटिव पेशेंट्स जो हैं, बताए जा रहे हैं कि तीन और पॉजिटिव पेशेंट कोरोना वायरस से Kashmir घाटी में आज देखने को मिले हैं। और ये जो महिला है, इनमें से एक महिला है जिनकी उम्र जो है वो 52 है, 52 साल की ये जो महिला है, ये उन तीन पॉजिटिव पेशेंट्स में से एक हैं और Kashmir घाटी में ये जो है वो पाई गई है कि ये भी पॉजिटिव पेशेंट हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं, दो और जो पॉजिटिव पेशेंट पाए गए हैं वो हैं, एक उनमें से जो है वो पीएचडी की डिग्री जो है वो कर रहे हैं, पीएचडी होल्डर हैं वो, और साथ ही में 30 साल की उनकी उम्र है। और एक और मैनेजमेंट ग्रेजुएट हैं जिनकी उम्र 28 साल है। तो ये तीन लोग और पॉजिटिव पाए गए हैं Kashmir घाटी से, ऐसा सूत्रों से पता चल रहा है। हालांकि इसकी भी ऑफिशियल कंफर्मेशन अभी तक नहीं हुई है, लेकिन आपको ये बता दें कि 52 ईयर ओल्ड लेडी है ये एक, और ये जो एक पीएचडी जो परस्यू कर रहे हैं, 30 साल की उम्र है इनकी, एक मैनेजमेंट ग्रेजुएट है जिनकी उम्र 28 साल है। ये Kashmir घाटी से बताया जा रहा है कि ये शोपियां के रहने वाले हैं और पॉजिटिव आए हैं कोविड-19 के लिए। आपको पहले भी बताया कि एक 75 वर्षीय जो बुज़ुर्ग थे उनकी मौत हो गई, बेमीना जो स्किम्स बेमीना है वहाँ पर उनकी मौत हो गई, बारामूला के वो रहने वाले थे। तो आज अभी एक और खबर यही आई है कि तीन और लोग जो हैं वो कोविड-19 के लिए पॉजिटिव पाए गए हैं। साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त का जो टोटल डाटा वो ये बता रहा है कि टोटल इस वक्त एक्टिव केसेस जो हैं वो 274 पहुंच चुके हैं जम्मू Kashmir में। वहीं मैं आपको बता दूं डेथ टोल भी जो है वो अब बढ़ गया है। पहले डेथ टोल ये बता रहा था कि Kashmir में तीन थे और जम्मू में एक था, तो जम्मू के वही, जम्मू डिवीजन से वही थे जो एक उधमपुर की महिला थी, उनकी मौत हुई थी, बाकी Kashmir से तीन बताए जा रहे थे। लेकिन आज 75 साल के एक बुजुर्ग की और मौत हो जाती है और टोटल जो जम्मू Kashmir का डेथ टोल है वो पाँच पहुंच गया है। तो पांच लोगों की अभी तक मृत्यु हो चुकी है कोविड-19 के चलते। वहीं मैं आपको बता दूं कि स्किम्स सोरा से भी कल आठ लोग जो थे वो डिस्चार्ज हुए थे। Kashmir का इस वक्त मैं बात करूं तो टोटल केसेस इस वक्त Kashmir में 263 बताए जा रहे हैं सूत्रों के मुताबिक, और वहीं एक्टिव जो केसेस हैं वो कल तक 228 थे, लेकिन अब ये जो और केसेस आए हैं तो इसके हिसाब से 230 केसेस जो हैं वो अब बन जाते हैं। साथ ही में अभी तक जो मैं आपको वापस बता दूं कि जो लोग अभी लाइव पर जुड़े हैं, आपको दोबारा से एक बार बता दूं कि तीन लोग और Kashmir घाटी से कोविड-19 के लिए पॉजिटिव आए हैं, जिनमें से मैं बता दूं एक 52 ईयर ओल्ड लेडी है जो कि Kashmir से पॉजिटिव आई हैं। साथ ही में एक जो तीन लोग हैं, ये तीनों, मैं बताऊं ज़रूर आपको कि ये तीनों के तीनों लोग जो हैं वो Kashmir के, साउथ Kashmir के शोपियां के रहने वाले हैं, तो वहाँ से ये पॉजिटिव आए हैं। इनमें से एक जो है वो पीएचडी परस्यू कर रहे हैं जिनकी उम्र 30 साल है, और एक शख्स वो हैं जो कि मैनेजमेंट ग्रेजुएट हैं, 28 साल इनकी उम्र है। तो वही मैं आपको डेथ टोल में आपको बता रही थी कि पाँच इस वक्त जम्मू Kashmir का डेथ टोल भी पाँच पहुंच चुका है। वहीं अगर मैं बात करूं पूरे भारत की, तो भारत में इस वक्त टोटल जो एक्टिव केसेस हैं वो हैं 11,201। वहीं जिन लोगों ने जिन लोगों ने क्योर कर लिया है, जो लोग रिकवर कर चुके हैं और डिस्चार्ज हो गए हैं, उनकी भी तादाद मैं आपको बता दूं कि 1748 लोगों ने इस वक्त रिकवर कर लिया है। तो उसके बाद डेथ्स की भी बात करूं तो इंडिया की अगर डेथ टोल की बात करूं, 437 लोगों की जो मृत्यु है वो हो चुकी है और एक इनमें से माइग्रेटेड है। तो ये इंडिया का डाटा था। अगर मैं वर्ल्ड ओवर की बात करूं तो वर्ल्ड ओवर में कोरोना वायरस के टोटल केसेस जो इस वक्त देखने को मिल रहे हैं वो हैं twenty one lakh ninety two thousand fifty five ninety seven, twenty one lakh ninety two thousand five ninety seven total cases इस वक्त पूरे विश्व भर में हमें देखने को मिल रहे हैं। वहीं मैं बात करूं अगर डेथ्स की तो one lakh forty seven thousand and three seventy six लोगों की मृत्यु भी हो चुकी है कोविड नाइन्टीन की वजह से। जिन लोगों ने रिकवर किया है वर्ल्ड ओवर में बता दूं कि five lakh fifty four thousand five twenty five लोगों ने इस वक्त रिकवर भी कर लिया है कोविड नाइन्टीन से। तो एक और ख़बर ये है कि एक फार्मासिस्ट जो हैं उनको सस्पेंड कर दिया गया है। सस्पेंड उनको इसलिए किया है क्योंकि उन्होंने एक कोविड नाइन्टीन के पेशेंट को खाना नहीं परोसा। तो जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कुपवाड़ा है उन्होंने एक सस्पेंशन ऑर्डर उस, उस फार्मासिस्ट के खिलाफ जो है वो जारी किया है। उन्होंने जो कहा है कि जो ये व्यक्ति हैं शबीर अहमद लोन, ये आइसोलेशन हॉस्पिटल में, जो कुपवाड़ा में हॉस्पिटल है, आइसोलेशन हॉस्पिटल जिसे बनाया गया, वहाँ पर ये जो व्यक्ति थे ये वहाँ पर डिप्लॉयड थे, वहाँ पर इनका इनकी ड्यूटी थी, लेकिन इन्होंने एक कोविड नाइन्टीन के पेशेंट को इस कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ पर इन्होंने क्या किया कि उस हॉस्पिटल में इन्होंने एक व्यक्ति को जो कि कोविड नाइन्टीन के पेशेंट थे उनको खाना देने से रिफ्यूज़ किया, उनके साथ अच्छे से बिहेव नहीं किया। तो इसके चलते उन्होंने ये सस्पेंशन ऑर्डर जो है वो निकाला। जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर हैं कुपवाड़ा के अंशुल गर्ग, उन्होंने क्या कंफर्म किया कि फार्मासिस्ट को सस्पेंड कर दिया गया है क्योंकि उन्होंने उनके साथ अच्छा बिहेव नहीं किया। साथ ही में जब तक इनका ये सस्पेंशन का पीरियड ये चल रहा है और साथ ही में जब तक इनके ऊपर इंक्वायरी पूरी नहीं हो, हो जाती इस इंसिडेंट के ऊपर, तब तक के लिए उनको अटैच किया गया है सब डिविजनल मजिस्ट्रेट करना के ऑफ, मतलब वहाँ पे उनके ऑफिस में इनको अटैच जो है वो कर दिया गया है with the officer of sub divisional magistrate Karnah. और साथ ही में जो ये व्यक्ति हैं इनको डिप्लॉय किया गया था नाइनटीन हॉस्पिटल कुपवाड़ा में, कोविड नाइन्टीन जो हॉस्पिटल है कुपवाड़ा में, वहाँ पर इनको डिप्लॉय किया गया था। और जो न्यूली एस्टेब्लिश क्वारंटाइन सेंटर है, ये वही हॉस्पिटल है जो न्यूली एस्टेब्लिश था, क्वारंटाइन सेंटर के लिए बनाया गया था ये, तो उस वहाँ पर इनको डिप्लॉय किया गया था। लेकिन इन्होंने पेशेंट्स जो वहाँ के कोविड नाइन्टीन के पेशेंट हैं उनको खाना देने से इन्होंने मना कर दिया, उनके साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया, जिसके चलते इनके खिलाफ सस्पेंशन ऑर्डर जो है कुपवाड़ा के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने निकाला है। तो अच्छी बात है, बिल्कुल निकालना भी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को हमने देखा है कि डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं अभी भी। अगर आपके पड़ोस में कोई ऐसा व्यक्ति निकल आता है जो कोविड-19 का पेशेंट था और वो अब रिपीट टेस्ट होने के बाद जो वो नेगेटिव आते हैं, मल्टीपल टाइम्स जब उनका नेगेटिव आता है टेस्ट, उसके बावजूद जब उन्हें डिस्चार्ज कर देते हैं हॉस्पिटल से और वो होम क्वारंटीन होते हैं, उसके बाद भी हमने बहुत सारे ऐसे केसेस देखने को हमें मिल रहे हैं कि उनके साथ डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है। अगर आपको वो शख्स सड़क पे कुछ लेते हुए नज़र आ जाते हैं, सब्ज़ी खरीदते नज़र आ जाते हैं, तो आप दूर भागते हैं उनसे, आप उनको अलग अलग नाम दे के बुलाते हैं। तो इस तरीके की हरकतें ना करें। उन लोगों का भी उतना ही हक है जितना आप लोगों का हक है इस समाज में रहने का। तो आप उन लोगों के साथ बिल्कुल डिस्क्रिमिनेट ना करें। ये बीमारी है, ये बीमारी हमारे सोच में नहीं पनपे तो ज़्यादा बेहतर है। साथ ही में जो 14 हाई रिस्क कॉन्टैक्ट्स थे, टिकरी की अपडेट मैं आपको दे दूं कि टिकरी से जो 14 हाई रिस्क कॉन्टैक्ट्स थे जिनके सैंपल्स लिए गए थे वो भी नेगेटिव आए हैं। और साथ ही में जो प्रिकॉशनरी हेल्थ प्रिकॉशनरीली जो हेल्थ पर्सनल है मेडिकल ब्लॉक, जो मेडिकल ब्लॉक के टिकरी के, उनको भी टेस्ट किया गया था। और साथ ही में जो 18 रिपोर्ट्स हैं वो भी नेगेटिव आई हैं। तो ये चीज़ यही है कि टिकरी में जितने भी कॉन्टैक्ट्स अभी तक ट्रेस किए गए हैं उनकी तादाद जो है वो 100 के करीब पहुंच चुकी है। मतलब 100 के करीब टिकरी के जो कॉन्टैक्ट्स है वो ट्रेस कर लिए गए हैं। तो फिलहाल मुझे इस लाइव अपडेट से दीजिए इजाज़त। अभी तक की यही अपडेट कि तीन लोग और जो हैं वो पॉजिटिव आए हैं। इसकी ऑफिशियल कंफर्मेशन जब होगी तो आप तक ज़रूर सांझी करेंगे।